Hi Hello everyone, Welcome to Ragnanضin Money आज की विडियो में देखेंगे हमके आप आर्मनी कोई कैप में स्टॉप लोज कैसे लगा सकते हैं तो जैसे कि हमने कोई स्टोक बाई किया हुआ है तो सेल का स्टॉप लोज लगेगा और कोई स्टोक सेल किया हुआ है तो buy का stop loss लगेगा चलो एक एक करके देख लेते हैं तो जैसे मैं यहाँ पर suppose करो के 256 पर buy किया होगा है मैंने ITC तो मुझे अब sell का stop loss लगाना होगा तो मैं यह sell button पर click करूँगा और यहाँ पर अपना margin delivery बेसिकली margin आप select कर लेंगे stop loss इंट्राडे में ही रहेगा और यहाँ पर quantity आप fill कर देंगे यहाँ से trigger price SL select कर लेंगे और यहाँ पर आपको डालना है trigger के कितने पर मेरा stop loss trigger हो जाना चाहिए तो जैसे हम sell का लगा रहे हैं तो यह नीचे का आएगा 264 सपोस करो मैं 264 से ज़्यादा loss bear नहीं करना चाहता तो मैं 264 डाल दूंगा और जो limit price आएगा वो यहाँ पर 263.70 ले लेते हैं अलो उससे थोड़ा सा difference रहेगा कि in case अगर price jump करता है तो भी आपका maximum 263.70 तक order stop loss हेट हो जाए ठीक है उसके बाद plus order का क्लिक करेंगे और confirm order का क्लिक करेंगे फिर उसके बाद we order status करते हैं तो यह आपका stop loss लग गया है कि मतलब आपने अगर 266.50 पर ITC बाई किया था तो 273.70 पर आपका यह ITC sell हो जाएगा ठीक है अब उसी तरह से इसको cancel कर देते हैं उसी तरह से अपन देखते हैं कि अगर हमने sell किया होता तो कैसे लगाना suppose कर वा ITC का यह example ले लेते हैं आपने यह sell किया हुआ है 266.50 पर अब sell के case में buy का stop loss लगेगा तो यहाँ पर हम buy पर click करेंगे ठीक है margin सेलेक्ट कर लेंगे quantity सेलेक्ट कर लेंगे और trigger price SL सेलेक्ट कर लेंगे यहाँ से हमें trigger price डालना है तो जैसे मैंने यह sell किया है 266.50 पर तो मैं इसको तो 260 का stop loss डालना चाहरा हूँ कि 260 से उपर जाए तो मेरा अपने आप stop loss हिट हो जाए पोजिशन अपने आप exit हो जाए ठीक है 266.50 ऐसे 10-20-30 पैसे का difference रखते हैं इसमें उसके बाद मैं place order कर देंगे confirm order अब यह आपका stop loss लग गया है 266.50 ठीक है तो इस तरीके से buy sell के लिए आप stop loss लगा सकते हैं और यह मतलब इसका तरीका यह है चाहें आप stocks में कर रहे हैं चाहें futures में या फिर options में commodity में सब का तरीका यही रहेगा कि आप अगर buy कर रहे हैं तो आपका sell का stop loss लगेगा और अगर आपने sell किया हुआ है तो फिर buy का stop loss लगेगा